दोस्तों Redmi Global Market में अपना new smartphone Redmi 12 series को launch करने जा रहा है और इस phone का launch date को भी confirm किया जा चुका है ये phone Global Market में launch होने बाला है और ये Redmi 12 series में तीन smartphone launch होगा जिसमें की एक होगा Redmi Note 12 दूसरा अगवा Redmi Note 12 Pro और तीसरा अगवा Redmi Note 12 Pro Plus ठीक है ये तीन smartphone launch होगा इस वीडियो में बताएंगे इन तीनों smartphone के कुछ highlighted specification जो की leak हुआ है और साथी साथ इसका launch date भी बताएंगे तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले लुक का अगर बात करें तो ये तीनों phone look के मामले में ठीक ठाक और अच्छा smartphone होने वाला है ये phone triple camera setup के साथ आएगा एक LED flash मिलेगा और overall phone look के मामले में बनिया होगा वहीं Redmi Note 12 Pro होगा और Redmi Note 12 Pro प्लस जो होगा उसमें कर्व AMOLED या फिर OLED डिस्पले दिया जाएगा और Redmi Note 12 जो होगा वो normal डिस्पले के साथ आएगा जो की flat डिस्पले होता है जनरली सारे स्मार्पोन में जो डिस्पले मिलता है दिस्पले के साथ आएगा वहीं इन तीनों स्मार्पोन में 6 इंच से बरा डिस्पले दिया जाएगा जो की OLED डिस्पले या फिर AMOLED डिस्पले होगा और expected है कि Redmi Note 12 Pro और Pro Plus में HDR 10 Plus का भी support दिया जाएगा वहीं processor का बात करें तो देखिए Redmi Note 12 Pro और Redmi Note 12 Pro Plus में MediaTek का Helio 1080 processor दिया जो की performance wise ठीक ठाक और बढ़िया होगा और ये phone Snapdragon 778G से थोड़ा ज्यादा बेटर performance आपको देगा और Redmi Note 12 वे उसमें कौन सा processor दिया जाएगा इसका confirmation नहीं है लेकिन लग रहा है कि Redmi Note 12 जो होगा ये Helio G99 के साथ आएगा वहीं इन तीनों स्मार्पोन के camera का बात करें तो Redmi Note 12 Pro होगा ये 50 Megapixel के Sony IMX 766 वाले sensor के साथ आएगा और इसमें OIS का भी support मिलेगा और जो ये Redmi Note 12 Pro Plus होगा वो 200 Megapixel के camera के साथ आएगा जिसमें की Samsung का sensor यूज किया जाएगा और ये तीनों स्मार्पोन में 16 Megapixel का selfie camera मिल सकता है वहीं ये Redmi Note 12 होगा उसमें कितना Megapixel का rear camera दिया जाए ये Oak号 के battery department का बात करें तो देखिए इन तीनों समार्पोन में 5000 एमेज का battery मिलेगा और ये Redmi Note 12 जो होगा ये 67 What के fast charge को support करेगा और ये Redmi Note 12 Pro ये 120 वाट के fast charge को support करेगा और Redmi Note 12 pro Plus में 210 वाट के fast charge का support दिया जाएगा और तीनों स्मार्पोन में box में charger भी मिल जाएगा तो देख यह Redmi Note 12 Pro और Redmi Note 12 Pro Plus यह दोनों स्मार्पोन बैटरी डिपार्टमेंट में भी बहुत तगड़ा होगा वहीं Redmi Note 12 Pro और Pro Plus यह dual stereo speaker के साथ आएगा और यह दोनों स्मार्पोन dual sim slot के साथ आएगा memory card लगाने का option ना के बराबर है लेकिन इसका अभी confirmation नहीं है लेकिन फिर भी expected है कि यह dual sim slot के साथ ही आएगा 3.5 mm का headphone jack मिल भी सकता है या फिर नहीं भी मिल सकता है और यह दोनों phone side mounted fingerprint sensor के साथ आएगा तो देखिए यही कुछ था इन तीनों smartphone का highlight specification जो कि इस वीडियो में के साथ share किये और यह phone 37 October को चानी market में launch हो रहा है तो launch के बाद इन तीनों smartphone का specification confirm हो जाएगा फिर आपको inform जरूर करेंगे और कितने price पर यह launch होता है यह भी देखते हैं वैसे इस वीडियो में इतना ही thank you so much for watching this video